सहस्पूर विधान सबक के अंतरगत कोटड़ा बिरसनी गाओं में गिरा दो मंजिना मकान सहस्पूर विधान सबक के अंतरगत कोटड़ा बिरसनी में गिरा पक्का मकान दो बच्चे दबे एक को बचाया गया दूसरे के लिए रैस्क्यू जारी बताते चलें सोमवार को खोटड़ा बिरसनी में एक मकान अचाना गिर गया जिसके नीचे दो बच्चे दब गए दोनों बच्चे नए मकान के नीचे पुराने मकान की छथ पर थे मौगे पर पहुँची सहस्पुर्थाना पुलिस और SDRF की टीम ने तदकाल रहर बचाव कारे शुरू करते हुए रेस्क्यू शुरू किया जिसमें मकान के पीछे से सुरंग खोट कर एक आठ फर्शे बाली का आस्ता को सुरक्षित बाहर निकाला गया हाला की बच्ची हाथसे के डर से सहमी हुई थी मौही मकान में अभी भी एक छे वर्शी बालक आरफ असा हुआ है जिसका रेस्क्यू जारी है हाथसा सुबह दस बचे नव निन में मकान के पिलर धस चाने के कारण हुआ बच्चे को बचाने के लिए बेहत पेचीता हालात में टीम को रेस्क्यू करने में तमाम कठिनाईयों का सामना करना पढ़ रहा है मकान में प्लास्टर का काम कतिमान था लेबर ने भी इस दोरान भाग कर जान बचाई इस दोरान घर के अन्ने सिदर से बहार थे विकास मगर्व से उत्रकन जमचार के लिए विजेपाल बंडारी की रिपोर्ट उसकी सुचना हम लोगो दस्विजे के असपरस लगे थी तुरंट मौके पर फोस्ट लिया गई एईडियारफ और फायर कीवी टीम यहां पर आगई इसके बाद सभी लोग मिलके ग्रामीडों के सहयोग से और एक बच्ची को तो सबस्क्राइब कर लिया गया है बच्चे को ह और हमारी जो हावदा टीम है वो एईडियारफ के लगी हुई है पूरी तरह से